Hello Students, Welcome to Sip Sankar Jijayis, Sip Sankar Jijayis में एक वार फिर साप सभी का स्वागत है तो Students, आज हम बात करने वाले हैं DCC पर जी हाँ हम बात करने वाले हैं DCC पर बात करने वाले हैं कि DCC के अंतर काते कौन कौन से कोर्स आता है और DCC होता क्या तर सुनो बिहार सरकार जी हाँ बिहार सरकार मेडिकल से समंधित, यानि कह सकते हैं पारा मेडिकल, यहां से समझेगा एक एक बात अच्छे से, पारा मेडिकल का एक बिहार सरकार कूर्स करवाता है, कौन करवाता है बिहार, हर राज अपना हर राज वाले सरकार करवाता है, हर राज का लग लग निकलता है, बिहार सरकार का बिहार राज का एक अस्पेसल पारामेडिकल निकलता है और उस पारामेडिकल के अंतरगात जितना भी कुर्स आता है उस सब के सब कुर्स डिप्लोमा होता है। यानि डिपलोमा कुर्स करवाने के लिए बिहार सरकार एक प्रकार के एगजाम लेती है और उस एगजाम का नाम है DCEC यानि डिपलोमा कॉर्स करवाने के लिए बिहार सरकार पारामेडिकल करवाने के लिए पारामेडिकल करवाने के लिए पारामेडिकल करवाने के लिए जि के लिए एक प्रकार का बिहार सरकार एक्जाम लगता है जिसको DCEC कहा जाता है Diploma Combined Interest Competitive Examination और ये DCC का जो एक्जाम कंडेक्ट करवाता है वो करवाता है BCC BCECEB ये बोर्ड है और यही बोर्ड जो है BCC का एक्जाम कंडेक्ट करवाता है बिहार सरकार का बिहार राज का यानि बिहार Combined Interest Competitive Examination Board इस बोर्ड का नाम है जो कि डिपलोमा बिहार अस्तर ये यानि अस्टेट लेवल कह सकते है अल्ली फोर अस्टेट लेवल एक्जाम जो होता है बिहार बे वही बोर्ड जो है चाहे तो स्टेट लेवल पारामेडिकल हो या बीसी सी हो यह दोनों जो होता है यह बीसी सी बोर्ड करवाता है यह बोर्ड एक्जाम कंडेक्ट करवाता है पारामेडिकल कोर्स जो होता है दो आप टेंथ पर भी कर सकते हैं और टेंथ पर भी कर सकते हैं टेंथ पर जो कोर्स करवाया जाता है वो फॉर्म निकलती है डी सी सी के अंतरगात ता उसका नाम होता है पी एम जी हां उसका 파amedical Mechanical, उसका नाम होता है PMM और जो 12 पे form भरी जाती है उसका नाम होता है PM और PM और PM जो होता है वो DCC के अंतर गाता था यानि पारा मेडिकल का डिपलोमा कोर्ष है 10th जब आब pass कर जाएगा तो 10th पास किजिएगा या appearing 10th का exam दीजिएगा उसी जमाहिच का form निकल जाती है यह form जय्दा अटर मार्च के महीनिम निकलती है, पारमेडिकल का जो form है वो मार्च के महीनिम निकलती है यानि का सकते DCC का रतरगात कौन सा कोर्स आता पारामेडिकल का यानि PM और PM दसमा पे आप जब आप दसमा पे फॉर्म भरेंगे पारमेडिकल का तो DCC का रतरगात आपका PM का फॉर्म भराएगा और 12 पर फॉर्म भरेंगा तो PM का फॉर्म भराएगा अगर हम बात करने दसमा पर की सरम, दसमा पर पारमेडिकल, देखे पहले क्या था? आज से दो सार पहले दसमा पर PMD का फ़र बनाता था. तो लोग इसको समाझ लिए थे पारमेडिकल डेंटल की दातवा डॉक्टर बनेंगे, लेकिन पारमेडिकल से कोई डॉक्टर नहीं बन तो 10th level पे जो PMM भरा जाता है, Paramedical DCC भरा जाता है, दीकें चीजी सी जो होता है एक बात और ध्यास शुक्षेता कि DCC का उन्तर का Полटेकनिक भी होता है बाभू Полटेकनिक भी होता है पोगज सम्ड़ और, भीहार में पूरी बिहार में थे उता है। और एक ही कोर्स में अड़िसल मिलेगा दस्मा पे ड्रेसर जी हां ड्रेसर का कोर्स में आप जब दस्मा पास कीजिएगा न तो दस्मा पर पारमेडिकल भरिया तो दस्मा वाला लेवल पे मात रेकी हो कोर्स दिया है विहार सरकार यानि विहार MBCC बोट दिया है ड्रेसर का को लेकिन यहीं आप जब 12th पास कर जाएंगे और 12th पास करने के वाज़ आप पारामेडिकल PM का फॉर्म बरियेगा 12th पे तो पारामेडिकल 12th पे जो में पारामेडिकल होता है वो 12th पर ही होता है और यह 12th पर जो पारामेडिकल होता है उसमें कॉर्स आता है एनेम जी एनेम ऑप्थैल्मिक असिस्टेंट चच्छु नेतर जिसको बोलते है डी मति डिप्लोमा मेडिकल लाइफ टेक्निशन पैथोलोजी चांच वाला एकसरे टेक्निशन ओटी ऑपरेशन थेटर असिस्टे का भी कर सकते हैं डी फार्मा कर से डिप्लोमा फार्मेसी और और अर्थोपेडिक या प्लास्टर टेक्निशन का भी आप यहां पर पढ़ सकते हैं और फीजियो डिप्लोमा यानि डीप फीजियो थेपी का कॉर्स यानि कह सकते हैं जब आप 12 लेवल पे पारामेडिकल का फ आपको जब 12th exam पास दिजेगा और पारमेडिकल जब एक्जाम दे दिजेगा तो पारमेडिकल जब एक्जाम दे दिजेगा पारमेडिकल एक्जाम मार्च महिने में फॉर्म निकलती है अप्रेल जून तक एक्जाम हो जाती है और एक्जाम का नाम होता है DCC यानि DCC डिप्ल सरकारी से कवर्मेंट से तो एनन जीननेम कोर्स जो है depends on m और जीनम कोर्स जो है आंधू पर बिहार सरकार में गःंगोः सिल्फ बगर्स कर सकती है बाग्या को सबोनों कर सकता है ख jin यानि A and m. ond GN m course झो है बीहार सरकार में सिर्फ लड़ाकी कर सकता है लड़का नहीं कर सकता है भीहार सरकार में। आप लड़का है तो आप सिफ टित मेश भीयों कर सकत में या Credit college से कर सकत मैं लेकिन बीहार सरकार का निती है government में आप GNM लड़का न कर सकता है नहीं लड़की कर सकता है ना लड़का एक कोई भी नी कर सकता है A&M में गर कर सकता है only girls कर सकती एनम और जीनम को को सिर्फ लड़की कर सकती है बागी इस सब को से यहां से इधार इस सब लड़का लगकी दोनों कर सकता है ठीक पार मेटिकल के वोर बरना है और इसमें आपको कहीं पर आड़ील लेना है तो एड़ीकल meu होता जो इंपोर्टिंटो बपार्ध है है इतना तो इतना कोर्स में अगर आप अड़िसर कोई कोई सी भी कोर्स में आपको मिल जाता है तो आपकी भविस्क लिए बहुत बेतर असकोप है सबसे बेतर है आप यहाँ पर टेंथ पर करने को बहुत सर बच्चे का होता कि सब हम टेंथ पर करें तो टेनत पर करने के बादी कुछ नहीं कर पाईएगा देरीसर काओ कोऊ होता है छे मैंने सार वबर का इसके बाभ आप जिवन वह कुछ नहीं कर पाईए करने की बैकारे एदसे किजेए गया ला downwards इसपर सरकारी नौकरी लगता है पुझ इसा संदृत रहे हो catching दोगने हेट गिंनर्ठी सब्सक्राइब थेटर करते हैं जल्दी जॉब लाएगा सरकारी विचे अपरेशन रूम में रेडियोलोजिक आते हैं इसमें CTS के आता है अल्ट्रासॉंड आता है इसमें खुड का एक स्टोर खोल सकते हैं यह सारी चीजु है आप खुड का कर सकते हैं लेकि यह करने के वाद आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं इसलिए कोई बच्चा अगर पारमेडिकल का फॉर्म भरना चाहता है और उनको नहीं पता है कि पारमेडिकल का फॉर्म कम निकलता है तो बता दे मार्च की महीने में निकलता है कभी-कभी लेट भी हो जाती है एक दुमेना लेकिन मार्च से सुरू हो जात तो मार्ज की महिने में निकलती है और जून के महिने में इसका एकजाम हो जाता है इस बाद थो थुड़ा सा लेट हो गया है कोई बात नहीं इस बाइश में लेट हो गया तो यह पारवेडिकल के अंधरर गेट कॉर्स यह एस्टेट लेवर ॉडिप्लोमा कॉर्स सब इसके बैचिलर कोर्स करना है तो बिहार सरकार से तबी सेसी कीजिए डॉक्टर बनना है तो नीट कीजिए है कि नहीं इस वीडियो को सेर कर दिजेगा मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक हमारे चैनल पर बने रही है